विश्व के सबसे बड़े लोग तंत्र भारत की राजधानी दिल्ली स्थित गवर्मेंट सर्वोदे बाल विद्याले बुराडी से मुहम्मद अर्ष हमसे ओनलाइन जुड रहे हैं और आपसे अपने मन के संद्धे का निवारण चाहते हैं मुहम्मद अर्ष कृपया अपना प्रश्ण पूछिए मानने परदान मंतिरी जी नमस्कार मेरा नाम अर्ष है मैं जीस बीवी बुराडी त्वल्ट एज का चात्र हूँ मेरा आपसे प्रश्णिय है कि हम अपने परिवेश में परिक्षाओं को लेकर नकरात्मक चर्चाओं को कैसे समोधित कर सकते हैं जो हमारी पढ़ाई और अच्छा परदर्शन करने की संता को मैटपन रूप से परवावित करती है क्या चात्रों के लिए अधिक सकरात्मक और सायक बातमर बनाने के लिए कदम उठाए जा सकते हैं धन्यवाद थैंक यू मोहमद अमान से डानिया शबू और डिली से मोहमद अर्ष तता हमारे जैसे अनेक विध्यारती समाज और आसपास के लोगों की एक्सपेक्टेशन के प्रेशर को हैंडल नहीं कर पाते क्रिपया उनका मार्ग दर्शन करे शायद मुझे बताया गया कि ये परिशा पे चर्चा का सात्वा एपिसोड है और जितना मुझे याद है मैंने देखा है कि ये प्रेशना हर बार आया है और अलग-अलग तरीके से आया है इसका मटलब ये है कि साथ साल में साथ अलग-अलग बैचीज इस परितिस्यों से गुजरी है और हर नई बैच को भी इनी समस्याओं का सामना करना पूट रहा है अब विद्यारतियों की बैच तो बदलती है लेकिन टीचर की बैच इतने जल्दी बदलती नहीं है अगर टीचर्स ने अब तक जितने मेरे एपिसोड हुए है उसमें मैंने इन बातों का जो वर्रन किया है अगर उसका कुछ न कुछ उन्होंने अपनी स्कूल में एड्रेस किया हो तो शायद हम इस समस्या को धीरे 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 कम कर सकते हैं उसी प्रकारते हर परिवार में ज़्यादा तर हो सकता है बड़े बेटे ने या बेटी ने पहले एक आद बारे ट्राहल हो आओ लेकि उनके लिए ज़्यादा एक्स्प्रेंट नहीं है लेकिन हर माबापने किसी ने किसी रूप में इस समस्या को जुरूर अनुभव किया है अब सवाल यह है कि इसका समाधान क्या हो हम यह तो नहीं कह सकते हैं स्वीच आप प्रेशर बन ऐसा तो नहीं कर सकते तो हमने अपने आपको एक टो किसी भी प्रकार के प्रेशर को जहलने के लिए सामर्थमान बनाना चाहिए रोते बैठना नहीं चाहिए मानके चलना चाहिए कि जीवन में आता रहता है दबाव बनता रहता है तो खुद को तयार करना पड़ता है अब जैसे कभी आप ऊस श्ठान पे जाते हैं जा ठंड जादा है और आप किसी गरम इलाके में रहते हैं तो आप मन को प्यार करते हैं कि आज, अब मुझे 3-4 दिन के बाद ऐसे इलाके में जाना है जा ठंड जादा है तो मन से आप पयार करते हैं तो दिरे दिरे पर लगता है पहुंचने को दिरें लगता है यार मैंने तो सोचा था उससे तो जाए कम है क्योंकि आपने मन से तै कर लिया है और इसलिए आप temperature कितना है कितना नहीं वो देखने की जूरूत नहीं पढ़ती है अपका मन त्यार हो जागता है वैसे ही दबाव को हमने अपने तरीके से मन से एक बार इस थिती से जीतना है ये तो संकल्प करना को जाए दूसरा इजरा दबाव के प्रकार देखें एक तो दबाव होता है खुद ने ही जो अपने लिये ताय करके रखा है कि सुबह चार बजे उठना ही उठना है रात को ग्यारा बजे तक पढ़ना ही पढ़ना है आतने तो इतने आंसर सोल करके ही जिपना है और बड़ा दबाव खुदी अनुभव करते है मैं समता हूँ हमने उतना स्ट्रेट नहीं करना चाहिए कि जिसके कारण हमारी एबिलिटी ही तूट जाए हमने स्लोली इंक्रिमेंट करना चाहिए चली भई कल मैंने साथ क्वेश्चन सोल की तर आपको आज आट करूँगा फिर मुझे बनना मैं पंदरा पै करूँ और साथ ही कर पौँँ तो सुबह उठता है आप देखो कल तो करनी पाए आज करूँगा तो एक खुद भी दबाव के पैदा करते हैं हमने इसको थोड़ा साइंटिक तरीके से कर रहे हैं दूसरा माबाप पैदा करते हैं ये क्यों नहीं किया क्यों सोता रहा चलो जल्दी उड़ते ने हो पता नहीं यह एक्जाम है और यहां तर क्याते है देख वो तरह दोस क्या करता है तू क्या करता है ये सुबे साम जो commentary चलती है running commentary और कभी मा ठक ज़े आते आजे हैं तो पापा की commentary शुरू होती है कभी पापा ठक जाते हैं तो बड़े भाई की commentary शुरू है जाती है और वो अगर कम पढ़ता है तो स्कूल में teacher की है फिर या आप तो कुछ लोग ऐसे हैं जाब तुमको जो करना है करलो मैं अपना ऐसे ही रहूँगा कुछ लोग इसे sensor लेते हैं लेकिन ये दवाव का दूसरा पकार है तीसरा ऐसा भी होता है कि जिसमें कारण कुछ नहीं है समझ का भाव है और बिना कारण उसको हम संकट मान लेते हैं जब एक्शुली करते हैं तो लगता है नहीं यार इतना मुश्किल नहीं था हम इने बिकार में दबाव जेलता रहा तो मुझे लगता है कि एक तो इनको पूरे परिवार ने टीचर ने सबने मिलकर के अड्रेस करना होगा सरफ स्टूडेंट एड्रेस कर लेगा सरफ परेंट्स एड्रेस कर लेंगे इतने से बात बननी नहीं है और मैं मानता हूँ कि ये लगातार परिवारों में भी बात्चित होती रहनी चाहिए हर परिवार ऐसे स्थित्यों में कैसे हैंडल करता है उसकी चर्चाए होनी चाहिए उसकी एक systematic theory के बजाए हमने धीरे धीरे चीजों को evolve करना चाहिए अगर ये evolve करते हैं तो मुझे पक्का विश्वास है कि हम इन चीजों से बाहर निकल के आते हैं धन्यवाद झाल